नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डिफेंस आईसीआर में आईएआरआई जो कृषि विभाग के अंतर्गत आते हैं, उसमें 641 पदों के लिए भर्ती का विज्ञापन है वो जारी किया गया था। तो उसके रिगार्डिंग बहुत से स्टूडेंट्स के हमारे पास सवाल आ रहे थे कि इस भर्ती में क्या है, भर्ती है या सरकारी है या फिर प्राइवेट है, सैलरी है वो इसमें कितनी रहेगी, इसके बारे में कोई विवरण है वो नोटिफिकेशन में नहीं दिया गया है। ट्रेनिंग इसमें करवाई जाएगी एक साल की, तो उसमें भी आपको सैलरी दी जाएगी या नहीं, इसके प्रीवियस ईयर पेपर कहाँ पर मिलेंगे, टेंथ में मार्कशीट जो परसेंटेज है वो चाहिए है या फिर नहीं चाहिए, ज्वाइनिंग है वो हमें कहाँ पर मिलेगी, तो आदि के रिगार्डिंग ये सभी सवाल हैं ये हमारे पास आ रहे हैं। तो आज उन्हीं सभी सवालों का आज हम जवाब है वो आपको देने वाले हैं। तो इसके रिगार्डिंग संपूर्ण जानकारी है वो आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो में बने रहे, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो स्टेप बाय स्टेप हम सभी सवालों को इसमें देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जॉब सरकारी है या प्राइवेट। तो डिफरेंस आप ये देखते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसमें बताया गया है तो these post are non government but pensionable under new pension scheme introduced by the government of India which affected from एक एक दो हज़ार चार। मतलब ये जो वैकेंसीज निकाली गई हैं ये नॉन गवर्नमेंट है, मतलब पूरी पूर्ण रूप से इसको गवर्नमेंट वैकेंसीज नहीं कहा जा सकता। ये इसमें जो पेंशन स्कीम है, नए भारत की जो पेंशन स्कीम है 2004 से जो चल रही है वो इसमें लागू होगी। तो ये नॉन गवर्नमेंट है, थोड़े दिन बाद में इसमें आपको रेगुलर है वो कर दिया जाए, क्योंकि इसमें जो ट्रेनिंग है वो चलने वाली है एक साल की। तो एक साल में जो ट्रेनिंग होगी उसके बाद आपको रेगुलरली अपॉइंट है वो इसमें किया जाएगा। इसमें गवर्नमेंट की तरह ही है, नॉन गवर्नमेंट इसको कह सकते हैं हम, क्योंकि पूर्णतः गवर्नमेंट नहीं है। तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं कि ये पूर्णतः प्राइवेट भी नहीं है और पूर्णतः ये जो गवर्नमेंट है वो भी नहीं है। तो इसमें अप्लाई है वो कर सकते हैं, क्योंकि जो सारी पेंशन वगैरह की जो अलाउंस वगैरह है वो आपको इसमें मिलने वाले हैं। आगे हम इसमें बात करें तो सैलरी है वो क्या दी जाएगी, तो सैलरी के बारे में इसमें बताया गया है कि ये जो वैकेंसीज आई है टेक्नीशियन टी वन की, तो ये वैकेंसीज हैं ये लेवल थर्ड के अंतर्गत आती हैं, सेवन्थ सी पी सी जो पे मैट्रिक्स है उसी के अंतर्गत आती हैं। तो उसमें जो आईसीआर का जो सेवन्थ सीपीसी में जो लेवल थर्ड का जो पेमेंट है वो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार सात सौ रुपये तक आपका मिलने वाला है। तो शुरुआत में जब आप इसमें ज्वाइनिंग लोगे तो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये जो पेमेंट है वो आपको दिया जाएगा। उसके बाद आपका जो रेगुलरली इसमें आपका प्रमोशन है वो होता जाएगा, तो उसके हिसाब से आपकी जो पेमेंट है वो इंक्रीज होती जाएगी। तो लास्ट पेमेंट है वो उनहत्तर हज़ार सात सौ रुपये तक आपको इसमें मिलने वाला है। नेक्स्ट इसमें बात करें तो आपकी ट्रेनिंग है वो कितने दिन की होगी, तो ट्रेनिंग के लिए इसमें बताया गया है कि ये जो वैकेंसीज हैं उनमें वन ईयर की आपको ट्रेनिंग है वो जॉब ट्रेनिंग है वो दी जाएगी। किस प्रकार से आपको कार्य करना है, ये जो ट्रेनिंग दी जाएगी ये कहाँ पर दी जाएगी, जो इंस्टीट्यूट में आपकी ज्वाइन आपको सिलेक्शन लेना है, उसी इंस्टीट्यूट में आपकी ये ज्वाइनिंग है वो करवाई जाएगी। और पूरी जो ट्रेनिंग होगी उसके बाद, सॉरी ट्रेनिंग होगी ये वो उस इंस्टीट्यूट के द्वारा की जाएगी और इस इंस्टीट्यूट में ही आपको जो सिलेक्शन है वो होने वाला है। और उसके बाद जो ट्रेन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है वो आपको एक सर्टिफिकेट देगा और उसी के बाद में आपका जो इसमें कम्प्लीटली जो उसमें अपॉइंटमेंट हो जाएगी, रेगुलर अपॉइंटमेंट आपको इसमें मिलने वाले हैं। उससे पहले आप टेक्निकल जो ट्रेनिंग है उसके पद पर कार्य करेंगे। तो अगर आप एक साल के अंदर इसको पूरा नहीं करते हैं, आप इसमें फेल हो जाते हैं, तो इसको सिक्स मंथ के लिए आगे है वो बढ़ा दिया जाएगा। और इसमें बताया गया है कि आप जो ट्रेनिंग आपकी जब चलेगी, टेक्निकल ट्रेनिंग के तौर पर आप कार्य करेंगे, तब आपको एक भी छुट्टी लेने की इसमें परमिशन नहीं होगी। तो इसमें बताया गया है कि during the training they will not be intended for any kind of leave. आप कोई भी प्रकार की एक भी छुट्टी है वो इसमें नहीं कर सकते। अगर आप छुट्टी करते हैं तो आप इसमें फेल कर दी जाओगे। और रेगुलर अपॉइंट है उसके बाद में आपको टेक्नीशियन टी वन के पद पर आपको इसमें अपॉइंट किया जाएगा। तो इसमें आपकी ट्रेनिंग होगी वन ईयर की। अगर उसमें फेल हो जाती है तो नेक्स्ट सिक्स मंथ के लिए और बढ़ा दी जाएगी। अगर आप उसमें भी फेल होती है तो आपको इसमें आपकी कैंडिडेचर है वो न समाप्त कर दी जाएगी और आपको इस भर्ती से निकाल दिया जाएगा। और उसके बाद अगर आप सफल अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हो तो आप उसको रेगुलर जो अपॉइंटमेंट है वो आपको इसमें मिल जाएगा। साथ ही बात करें इसमें आपको जो ट्रेनिंग के तौर पर आप कार्य करेंगे ट्रेनिंग के रूप में, तो आपको इसमें सैलरी है वो कितनी जाएगी। तो सैलरी की इसमें कोई बताया नहीं गया है कि सैलरी आपको कितनी दी जाएगी। वैसे कि इसमें सैलरी है वो आपको ज़रूर से दी जाएगी। तो लगभग आपको एक ट्रेनिंग के तौर पर सैलरी दी जाएगी या फिर आपकी जो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये ट्रेनिंग है वो दी जाए। तो इसमें कुछ कंफर्म नहीं कहा गया है, परंतु आपको इसमें बताया गया है कि आपको ट्रेनिंग के टाइम में आपको बहुत सी फैसिलिटीज़ दी जाएंगी, जैसे ट्रांसपोर्ट, कैंटीन, डिस्पेंसरी और लाइब्रेरी, इन सभी जो आपको जो फैसिलिटीज़ है वो आप उनका यूज कर सकते हैं। तो इस हिसाब से आपको इसमें जो सैलरी है वो भी इसमें शायद मिलने वाली होगी। आगे इसमें बात करें कि इसमें टेंथ में परसेंटेज है वो मांगी गई है या नहीं, तो इसमें साफ क्लियरली कहा गया है कि आप सिर्फ टेंथ में पास आउट होने चाहिए, आपकी सिर्फ दसवीं पास आउट होनी चाहिए, कोई परसेंटेज का इश्यू नहीं है। अगर आपके चालीस परसेंट है तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, थर्टी सिक्स परसेंट है तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये सिर्फ बताया गया है कि अगर आपके इस हिसाब से है कि fifty point four nine percentage अगर आपकी मार्कशीट में दी गई है तो आप उसको सीधे फोर्टीन सिर्फ फिफ्टी परसेंट है या फिफ्टी वन परसेंट है वो इसको लिख सकते हैं। मतलब आपको उसमें टू डिजिट में उसको पूरा लिखना है, जो पॉइंट के बाद जो इसमें लिखा जाता है उसको आपको नहीं लिखना है। तो पॉइंट के बाद के जो भी डिजिट है वो आपको इसमें लिखनी नहीं है, सिर्फ आपको जो टू डिजिट में आपकी जो परसेंटेज आई है वो इसमें लिखनी है।
और एक इसमें कॉमन डाउट है कि आपको जो इसमें ज्वाइनिंग है वो कहाँ पर मिलेगी, तो ज्वाइनिंग है वो ऑल ओवर इंडिया में आपको किसी भी इंस्टीट्यूट में आपको मिल सकती है। ये आपसे प्रेफरेंस ज़रूर भरवाएंगे, परंतु प्रेफरेंस के अलावा भी अगर ये चाहें तो आपको कहीं पर भी ज्वाइनिंग है वो दे सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको सारे सवालों का जवाब है वो इस वीडियो में मिल चुका होगा। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।